Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम लोग अपना social pharmacy का नेक्स्ट लेक्चर, लेक्चर नंबर 6, जो कि चैप्टर नंबर 2 का है, जिसके अंदर हम लोग पढ़ने वाले हैं air pollution and noise pollution. ठीक है ना, यानी कि जो हमारे पास मेन हेडिंग थी according syllabus, effect of environment on health. पहले वाले में हमने क्या देखा, पार्ट 1 में हमने वाटर पॉल्यूशन को समझा, अब यहां हम लोग एयर और noise pollution को एक साथ समझेंगे। तो बहुत ज्यादा नहीं है, जैसे मैंने बताया कि ये बेसिक बेसिक चीजें हैं, बचपन से पढ़ते चले आ रहे हो, क्या होता है noise pollution या air pollution, कौन कौन से इसके कॉज होते हैं और क्या क्या इसके इफेक्ट होंगे और कैसे हम इसको प्रिवेंट कर सकते हैं, यही सब बातें होती हैं। ठीक है, तो आओ देख लेते हैं फटाफट। ठीक है, ये सब जानते हो तुम, बस केवल करना क्या है, एक बारी देख लेना है, जैसे कि लिखना, लिखने में क्या क्या कंटेंट है वो कंटेंट मिल जाएगा। ठीक है ना, तो क्या कह रहा है, air pollution. air pollution क्या होगा? पॉल्यूशन का मतलब क्या होता है, कोई भी अनवांटेड चीज आ जाए जो हम नहीं चाहते हैं, तो air pollution क्या है, इज द कंटेमिनेशन. कंटेमिनेशन मतलब दूषित हो जाना, कोई अनवांटेड चीज आना एयर का, due to the presence of substances in the atmosphere that are harmful to health of human. कह रहा है air pollution is the contamination of air, air का दूषित हो जाना due to the presence of substances, ऐसे सब्सटेंसेस के द्वारा दूषित हो जाना जो कि हार्मफुल होते हैं ह्यूमन हेल्थ के लिए और दूसरे लिविंग बींग्स के लिए जो अर्थ पे हैं, और the cause damage to the climate और मटेरियल, या वो हमारे क्लाइमेट को या हमारे पास जो बिल्डिंग वगैरह जो हमारी चीजें हैं उनको क्या करें, नुकसान करें। ऐसी कोई भी चीज अगर एयर में आ जाती है तो वो क्या कहलाता है, air pollution कहलाता है, सिंपल सा। ठीक है, there are many different types of air pollutant. Pollutant पता ना क्या होता है, जो दूषित करता है। तो बहुत सारे एयर पॉल्यूटेंट होते हैं, जैसे गैस। गैस में कौन कौन सी मेन मेन गैसेस कौन सी है, ammonia, carbon monoxide, sulphur dioxide, nitrous oxide, methane, carbon dioxide and chlorofluorocarbon. अब कार्बन डाइऑक्साइड से एक बात याद आई मेरे को, देखें जरा कौन इसका आंसर देगा। चलो बताओ, CO2, CO2 pollutant है या नहीं है? CO2 pollutant है या नहीं है? फटाफट आंसर दो। 1 2 3 4 5। ठीक है, अब चलो मैं बता देता हूं मैं, ठीक है, कि CO2 pollutant है या नहीं है। ठीक है, इसी बीच में पॉज करके आंसर देना था बस, बात बाकी बाद में देने का कोई मतलब नहीं है। तो कुछ बच्चे कह रहे होंगे CO2 तो पॉल्यूटेंट है, पॉल्यूशन करता है कार्बन, कार्बन डाइऑक्साइड, कुछ कह रहे होंगे नहीं है, कुछ मिला जुला सा आंसर आ रहा होगा। अब देखते हैं, CO2 pollutant नहीं भी है और है भी। समझो बात को, हमारा एटमॉस्फेयर में CO2 का कंसंट्रेशन कितना है, 0.3%, 0.03 है कि 0.3 है समथिंग, 0.3 है 0.03 है, एग्जैक्ट मेरे को नहीं पता अभी, याद नहीं है, 3 के आसपास है, 0.3 समथिंग करके है, 0.03 है, 0.3। अब ठीक है, अब ये जो कंसंट्रेशन है ना, इतना CO2 तो चाहिए ही चाहिए, इतना CO2 तो चाहिए चाहिए। क्यों चाहिए? फोटोसिंथेसिस होनी है, एटमॉस्फेयर को गर्म रखना है, इतना चाहिए चाहिए। अगर ये इतना है तो ये पॉल्यूटेंट नहीं है। लेकिन हो क्या गया है, बहुत सारा हम लोग क्या केमिकल जला रहे हैं, बर्निंग कर रहे हैं, गाड़ियों से धुआं निकल रहा है, तो CO2 की मात्रा इससे ज्यादा बढ़ गई है, अब ये पॉल्यूटेंट हो गया। बात समझ में आ गया? तो अगर वो अपने लेवल में है तो पॉल्यूटेंट नहीं है, अपने लेवल से ऊपर चला गया तो वो पॉल्यूटेंट है। क्लियर है? बाद बाकी सारी चीजें लेवल से कोई मतलब लेना देना नहीं है, वो सब पॉल्यूटेंट है ही है। आगे आते हैं, ठीक है ना। क्योंकि कैसे पता चलता है ये हमारा, तुमने देखा होगा इस तरह से बच्चों ने ग्राफ पढ़ते होगे कि जो नाइट्रोजन है वो 71% है, ऑक्सीजन है वो 21% है, वो इतना है, इतना चाहिए चाहिए हमें। वो दो चार चीजें और थी उसमें, कहीं पे भी सल्फर, अमोनिया, ये सब चीजें नहीं काउंट होती हैं, ठीक है ना, ये सब पॉल्यूटेंट के रूप में आती हैं। पार्टिकुलेट्स, पार्टिकुलेट्स क्या होते हैं? सॉलिड मैटर, है ना। जैसे सॉलिड, अब सॉलिड मैटर है या नहीं कैसे पता चलेगा? जैसे कि इसको समझने की कोशिश करो, एक मोमबत्ती लो, मोमबत्ती के ऊपर ऐसे स्टील की कटोरी या बर्तन रखो, तो तुम देखोगे मोमबत्ती काफी ऊपर रखा होगा, लेकिन वो कटोरी क्या हो जाती है, काली पड़ जाती है। अच्छा छुओगे तो पाउडर जैसा आ जाता है, यानी कि कोई सॉलिड चीज निकल रही है उसके अंदर से जो हमको ऐसे नहीं दिखती है। कोई चीज ऊपर रख देंगे तो काला कर देता है उसको, माइक्रोस्कोपी के हम देख नहीं पा रहे आंखों से, दैट इज कॉल्ड पार्टिकुलेट। उसको हम लोग क्या कहते हैं, पार्टिकुलेट। सॉलिड होते हैं ये, आंखों से नहीं दिखते, ठीक है ना। ये ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक दोनों हो सकते हैं। एंड बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल, कुछ बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल्स भी होते हैं, माइक्रोब्स वगैरह, ठीक है। तो ये सब मिल करके मिला जुला क्या करते हैं, एयर को पॉल्यूट करते हैं। Air pollution can cause disease, air pollution disease पैदा कर सकता है, एलर्जी पैदा कर सकता है, इवन डेथ, मौत तक हो सकती है, सफोकेशन हो जाता है, सांस नहीं ले पाता इंसान। It can also cause harm to other living organism, ये दूसरे लिविंग ऑर्गेनिज्म को भी हार्म पहुंचाता है, such as animals and food crops, है ना, जानवरों और फूड क्रॉप को भी नुकसान पहुंचाता है। And may damage the natural environment, और हमारी कुदरती जो एनवायरनमेंट है उसको भी डैमेज करता है। For example climate change, ozone depletion, जो क्लाइमेट में चेंज आ रहा है, जो ओजोन ओ थ्री हमारा डिप्लीट हो रहा है, हैबिटेट डिग्रेडेशन, हैबिटेट मतलब जहां पर पहले कुछ जीव जंतु रहते थे लेकिन वहां का वातावरण गंदा हो गया, दूषित हो गया, तो वहां से वो लोग शिफ्ट कर गए, तो हैबिटेट खत्म हो गया वहां पर। बिल्ड एनवायरनमेंट है ना, जो बिल्डिंग वगैरह बनी हुई है उनमें नुकसान हो रहा है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल एसिड रेन है ना, एयर जब दूषित हो गई है तो एसिड रेन होती है, जिसकी वजह से हमारे मार्बल्स वगैरह को क्या होता है, नुकसान पहुंचता है। Air pollution can cause by both human activities and natural phenomena, है ना। तो air pollution इंसानों के द्वारा भी होता है और कुदरती तौर पे भी होता है, जैसे कि हमारा वॉल्केनो वगैरह होता है, ज्वालामुखी फटते हैं तो बहुत सारा पॉल्यूशन बाहर आता है, तो वो नेचुरल हो गया। <coughs> बात समझ में आ रही है? अब कॉजेस देख लो, कॉजेस हम सबको पता है। Most air pollutant come from burning fossils. आज की डेट में सबसे ज्यादा क्या जल रहा है, फॉसिल फ्यूल जल रहे हैं, फैक्ट्रीज में कोयला जल रहा है, गाड़ियों में पेट्रोल जल रहा है, ठीक है, तो फॉसिल फ्यूल से सबसे ज्यादा आ रहा है। और प्लांट मटेरियल, लकड़ियां वगैरह जलाई जाती हैं ईंधन के लिए, है ना। Some are the result of evaporation from human made material. Evaporation, भाप बन के उड़ जाना। भाप बन के कौन उड़ता है? थिनर वगैरह होता है, पेंट में हम लोग केमिकल डालते हैं, है ना, उसकी गंध सी निकलती है, तो वो एवोपरेट हो रही है, तो वो भी कहीं ना कहीं हमारे एयर को पॉल्यूट कर रहा है। क्लियर है बातें? Nearly half, 49% of air pollution come from transportation. जो गाड़ियां चल रही हैं आज की डेट में, लगभग 49% पॉल्यूशन वहां से आ रहा है, 28% फ्रॉम फैक्ट्रीज, 28% फैक्ट्री से आ रहा है, पावर प्लांट वगैरह, and the remaining pollution from variety of other sources. बाद बाकी अदर सोर्सेज है, वहां से पॉल्यूशन, पॉल्यूटेंट्स आ रहे हैं। अब फॉसिल फ्यूल हम सबको पता है, फॉसिल फ्यूल क्या होता है, कोल, पेट्रोल, ये सब क्या है, फॉसिल फ्यूल्स है, है ना, जो <coughs> कई हजार साल पहले जीव जंतु पेड़ पौधे मर गए थे, वो अब फ्यूल के रूप में कन्वर्ट हो गए हैं। Fossil fuels are burned in most motor vehicle and power plant. ये ज्यादातर मोटर व्हीकल और पावर प्लांट में बर्न किए जाते हैं। Pure coal and petroleum can burn cleanly. जो प्योर होते हैं ना, वो तो अच्छा खासा जलते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, और केवल एमिट करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर, ठीक है। But most of the time, but ज्यादातर these fossil fuel do not burn completely, ये कंप्लीटली नहीं जलते हैं ज्यादातर, and incomplete chemical reactions produce pollutant. अब अगर इनकम्प्लीट जलेंगे, पूरी तरीके से नहीं जल पा रहे हैं, तो इनके अंदर से क्या निकलते हैं, फिर पॉल्यूटेंट निकलते हैं। These pollutant include carbon monoxide, CO, nitrogen dioxide, NO2, ठीक है, sulphur dioxide, SO2 and hydrocarbon, है ना। ओजोन, अच्छा ओजोन तुम कहोगे पॉल्यूटेंट कैसा हो गया? ओजोन दो होती हैं, एक होती ऊपर, एक होती नीचे। ऊपर वाली तो अल्ट्रावायलेट से बचाती है, नीचे वाली गंदी ओजोन होती है। ओजोन दो टाइप की होती है, ठीक है ना। Ozone, carbon monoxide and nitrous oxide come from vehicle exhaust. तो जो व्हीकल यानी कि हमारे गाड़ी मोटर व्हीकल से जो निकलता है उसमें से ओजोन, बैड ओजोन की बात कर रहा हूं मैं यहां पर, हम लोग लिख लेना आगे बैड ओजोन। कार्बन मोनोऑक्साइड और नाइट्रस ऑक्साइड ये सब किससे आते हैं, गाड़ियों से आता है। अब few pollutant come primarily from power plant, कुछ पावर प्लांट से निकलते हैं खास करके, और इंडस्ट्रियल प्लांट से निकलते हैं। डेट बर्न्स कोल और ऑयल, जो तेल और कोयले को जलाते हैं, जैसे कि sulphur dioxide is the major component of industrial air. जो इंडस्ट्री के आसपास की एयर होगी वहां पे क्या मिलने वाला है, सल्फर डाइऑक्साइड मिलेगा। Uh, that is released when coal and petroleum are burned. So SO2 mixes with H2O in the air to produce sulfuric acid, ठीक है ना। यानी कि जहां जिन, जिन क्षेत्रों में फैक्ट्रीज बहुत ज्यादा होंगी वहां पर एसिड रेन का खतरा बहुत ज्यादा होता है, ठीक है ना। सल्फ्यूरिक एसिड बन जाता है, एयर में SO2 है, पानी गिरता है, H2O के साथ मिलकर के SO2 क्या बना लेगा, sulphuric acid. Mercury released when coal and some types of waste are burned. कुछ वेस्ट और कोल जब बर्न होता है तो मर्करी रिलीज होती है। Mercury is emitted as a gas, ये गैस के रूप में निकलती है, बट एज इट कूल, जैसी ये ठंडी होती है, इट बिकम्स अ ड्रॉपलेट, ये बूंद में बदल जाती है मरकरी ड्रॉपलेट्स इवेंचुअली आखिरकार फॉल टू द ग्राउंड, बूंद में गिर, बदलने के बाद ये जमीन पे गिर जाती है। If they fall into sediments, है ना, अगर मिट्टी वगैरह में गिर जाए तो बैक्टीरिया इन मरकरी को क्या करता है, कन्वर्ट कर देता है to the most dangerous form of mercury, methyl mercury. ये बैक्टीरिया उसको मिथाइल मरकरी में कन्वर्ट कर देते हैं। हाईली टॉक्सिक होती है, बहुत ज्यादा जहरीली होती है। Methyl mercury is one of the metals organic form, है ना, उसके अंदर मरकरी क्या मेटल है और साथ में क्या है, मिथाइल है, तो मेटल और सी एच थ्री, तो मेटल मरकरिक फॉर्म होती है ये, तो यानी कि मेटल की ऑर्गेनिक फॉर्म जो सबसे ज्यादा पॉइजनस है वो मिथाइल मरकरी। क्लियर है बातें, मजा आ रहा होगा। नाउ सेकंड आता है हमारे पास, पहला क्या था, हमने पढ़ा बायोमास बर्निंग, ओ सॉरी फॉसिल फ्यूल बर्निंग की वजह से पॉल्यूटेंट आ रहा है, ठीक है। इसमें चीजें छोटी कर सकते हो, यहाँ पे तो मेन चीज क्या याद रखनी है, गैसेस कौन कौन सी हैं। अब बात कर लें बायोमास बर्निंग। बायोमास बर्निंग मतलब हम लोग बड़े लेवल पे लकड़ियां जला रहे हैं, और सबसे बड़े लेवल पे लकड़ियां कहां जलाई जाती हैं, देखो जरा पूरा पूरा सुना होगा तुम लोगों ने, एक जूम कल्टीवेशन होता है, पूरा जंगल काट देते हैं, वो लकड़ियां गिरती हैं उनको जला देते हैं, फिर यहाँ पे जो जमीन निकलती है वहां खेती करते हैं, जब ये जमीन बंजर हो जाती है फिर आगे बढ़ जाते हैं। सुना होगा ना, क्लास ट्वेल्थ में पढ़ाई की होगी, ठीक है। आगे आते हैं, Fossil fuels are ancient plants. Fossil fuel क्या होते हैं, जो बहुत पुराने प्लांट हैं, जमीन में दब के फॉसिल फ्यूल में कन्वर्ट हो गए हैं। And animals that have been converted, बहुत पुराने प्लांट्स और एनिमल होते हैं जो कि कन्वर्ट हो चुके हैं यूजेबल, यूज करने लायक हाइड्रोकार्बन में। Burning plants and animal material directly, अगर प्लांट को, जैसे ये पेड़ को काटा या किसी जानवर को डायरेक्टली जला दोगे, आल्सो प्रोड्यूसेस पॉल्यूटेंट, तो वो पॉल्यूटेंट बनाते हैं। बायोमास मतलब जिंदा मास जो होता है, is the total amount of living material found on an environment. Biomass क्या होता है, टोटल लिविंग मटेरियल, पेड़ पौधे जानवर सब कितना पाया जाता है उसको बायोमास कहते हैं किसी खास एनवायरनमेंट में। एनवायरनमेंट मतलब, मतलब जैसे कि मान लो तुम्हारा क्षेत्र है वहां पे कितना है टोटल लिविंग थिंग्स, और मैं लिविंग थिंग्स का मतलब एनिमल और प्लांट्स दोनों आ गए, ठीक है ना। तो टोटल मास कर लो उनका तो बायोमास कहलाता है। अब ये मत करना सर टोटल वेट कैसे करेंगे, तरीका होता है उसका, ठीक है, वो अपने कोर्स में नहीं है अभी। The biomass of rain forest, जहां पे लगातार बारिश होती है, is the amount of living material found in that rain forest. तो रेन फॉरेस्ट का बायोमास क्या होगा कि वहां पे कितना जीवित चीजें पाई जाती हैं, पेड़ पौधे जीव जंतु सब कुछ। अब ये है main point, the primary way biomass is burn. सबसे मेन तरीका, सबसे बड़े लेवल पे बायोमास जो जलता है वो है स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर, है ना, झूम कल्टीवेशन भी कहते हैं इसे। The rain forest is the slash down, जो रेन फॉरेस्ट होते हैं उनको काट दिया जाता है, and then the waste is burn, ये जो गिर गए प्लांट उनको जला दिया जाएगा, to clear the land for farming, खेती करने के लिए, ठीक है, इनको जला दिया जाता है। फिर now biomass from other biome such as the savanna is also burn to clear the farmland. कुछ अलग बायोम्स हैं, बायोम्स मतलब अलग अलग जो हमारे क्या होते हैं इकोसिस्टम होते हैं, एक सेवाना पार्क होता है इकोसिस्टम हमारा, ठीक है, वहां पे भी यही काम किया जाता है। The pollutants are much the same as from burning fossil fuel.
इनको जलाने से भी पॉल्यूटेंट उतना ही निकलता है, वही निकलता है जो हम एक फॉसिल फ्यूल को जलाने से निकालते हैं। CO2, carbon monoxide, methane, particulates, particulate बता चुका हूं, सॉलिड पार्टिकल्स होते हैं, nitrous oxide, hydrocarbon and organic and elemental carbon. ये सब अगर हम बायोमास, इस जिंदा लकड़ियों को भी जलाते हैं तो ये सारी चीजें निकलती हैं। Burning forest increases green house gases. Green house gas कौन सी होती है? जो हमारे एटमॉस्फेयर को गर्म रखती हैं, है ना। जो गर्मी आती है वो पूरी जाती नहीं वापस, पड़ा होगा ये हमारे एटमॉस्फेयर, जो सूरज से गर्म किरणें आती हैं टकरा करके फिर यहाँ फंस जाती हैं, ऊपर कुछ गैसेस होती हैं उनको वापस भेज देती हैं गर्म, गर्म किरणों को, जिससे कि हमारा वातावरण गर्म रहता है। तो burning of forest increase green house gases in the atmosphere by releasing the CO2 stored in the biomass. ठीक है, जो CO2 हमारी बॉडी के अंदर है, प्लांट के अंदर है, वो जब जलाओगे तो CO2 बाहर आ जाएगा, जब बाहर आएगा तो ग्रीन हाउस गैस बढ़ जाएगी, ग्रीन हाउस गैस में एक CO2 भी आती है। As with all forms of air pollution, the smoke from biomass burning often spread far and pollutant can plague neighboring state or countries. सभी फॉर्म में जो एयर की पॉल्यूशन होती है उसमें जो स्मोक होता है, जो बायोमास से निकलता है, वो आसपास के क्षेत्रों में भी फैल जाता है और कैन प्लेग, प्लेग मतलब जकड़ लेता है नेबरिंग स्टेट्स और कंट्रीज को, आसपास की कंट्री और उनको भी क्या कर लेता है, अपनी चपेट में ले लेता है। पार्टिकुलेट्स, पार्टिकुलेट में बताया सॉलिड पार्टिकल जो मोमबत्ती वाला बताया था मैंने। रिजल्ट्स, अब जब जलाओगे तो काला काला धुआं तो निकलता है, काला धुआं क्यों होता है? क्योंकि उसके अंदर सॉलिड पार्टिकल है, ठीक है। Results when anything is burnt, ठीक, कोई भी चीज जलाओगे तो पार्टिकुलेट निकलता निकलता है। About 40% of the particulates that enter the atmosphere above the United States are from industry and about 17% are from vehicle. अगर यूनाइटेड स्टेट की बात करें तो उसके ऊपर जो 40% है वो फैक्ट्री का पार्टिकुलेट है और लगभग 17% व्हीकल से आया हुआ, मोटर व्हीकल से आया हुआ है। अब पार्टिकुलेट मैटर को समझ लें, इसकी हेडिंग मैंने बना दी, क्या होता है पार्टिकुलेट मैटर, ये डेफिनेशन आ सकती है, ठीक है। तो कह रहा है पार्टिकल पॉल्यूशन, सॉलिड पार्टिकल का pollution also called particulate matter is made up of particle tiny pieces, बहुत महीन पीस होते हैं ऑफ सॉलिड या लिक्विड के that are in the air, जो एयर में मौजूद है। Some particle are big enough और अपीयर डार्क, कुछ काफी बड़े होते हैं और काले नजर आते हैं जिसको हम देख सकते हैं। For example you can often see smoke in the air, धुआं दिखता है काला काला, इसका मतलब वो पार्टिकल हमको दिखाई दे रहे हैं। Other are so small that you can't see, कुछ इतने छोटे कि हम उसको देख नहीं सकते हैं, ठीक है। अब जैसे यहाँ बात करें हम लोग पार्टिकल में कौन कौन आ गए पार्टिकुलेट पॉल्यूशन में, डस्ट, डर्ट, सूट। सूट क्या होता है? ये काला काला जो बता रहा था मैं, जम जाता है। स्मोक और ड्रॉप्स ऑफ लिक्विड, ये सब क्या आ गए? सॉलिड पॉल्यूटेंट ऑफ एयर, ये सब सॉलिड है, ठीक है, जो हमको कुछ दिखते हैं कुछ नहीं दिखते हैं। Now particulate also occur naturally from volcanic eruption, जो ज्वालामुखी फटता है वहां से भी निकलता है बहुत सारा, और विंड ब्लोन डस्ट, जो हम लोग विंड वो चलती है ना, हवा, सॉरी हवा चलती है, हवा से जो डस्ट उड़ रहा है वो भी क्या है, सॉलिड पार्टिकल का पॉल्यूटेंट क्रिएट कर रहा है। Like other pollutant they are travel all around the world on atmosphere current. दूसरे पॉल्यूटेंट की तरह ये पूरी दुनिया में हवा के बहाव में बहते रहते हैं। क्लियर है बातें?
नाउ एवोपरेशन की बात कर लें तो हमने क्या क्या पढ़ लिया, फॉसिल फ्यूल पढ़ लिया, बायोमास पढ़ लिया। अब एवोपरेशन, एवोपरेशन मतलब क्या होता है, कुछ उड़ जाना है ना, जैसे कि पेट्रोल को रखो तो पेट्रोल अपने आप उड़ जाता है, ठीक है। तो वोलेटाइल, वोलेटाइल का मतलब क्या होता है, जो चीज अपने आप उड़ जाए, पेट्रोल रखा पेट्रोल उड़ गया। वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड, अब ऑर्गेनिक मतलब समझते हो ना, carbon containing compound. Volatile organic compounds enter the atmosphere by evaporation. जो वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड है, कंपाउंड है वो एवोपरेशन के थ्रू एंटर करते हैं एटमॉस्फेयर में। Volatile organic compounds evaporate from human made substance such as paint thinner, paint वाले पतला करता है, dry cleaning solvent, petroleum, wood preservatives and other liquid. ये सारे लिक्विड ऐसे हैं जो क्या है, अपने आप हवा में उड़ जाते हैं और हवा को पॉल्यूट करेंगे। Naturally occurring volatile organic compounds evaporate off of pine and citrus tree. Pine और सिट्रस ट्री ऐसे ट्रीज हैं, इनके अंदर कुछ ऑर्गेनिक कंपाउंड ऐसे पाए जाते हैं जो वोलेटाइल होते हैं और अपने आप उड़ते रहते हैं और एटमॉस्फेयर में जाते रहते हैं। यानी कि ये भी वोलेटाइल का जो वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड का जो पॉल्यूशन है वो कुदरती तौर पे भी होता है। The atmosphere contain tens of thousands of different volatile organic compound है, लगभग हजारों हैं। Nearly hundred of which are monitored, सौ को मॉनिटर किया जा रहा है क्योंकि ये हमारे लिए ज्यादा खतरनाक है। The most common is methane, a green house gas. सबसे ज्यादा कॉमन वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड कौन है? मीथेन है, जो कि एक ग्रीन हाउस गैस भी है, ठीक है। Methane occur naturally but human agriculture is increasing the amount. ये कुदरती तौर पर तो पाया जाता है, बट जो हम लोग खेती करते हैं उसकी वजह से मीथेन बहुत ज्यादा बनती है, मीथेन इन द एटमॉस्फेयर, ठीक है ना। Methane forms when organic material decomposes in an oxygen poor environment. कब बनता है ये? जब कोई ऑर्गेनिक मैटर डिकम्पोज होता है, सड़ता गलता है, ऑक्सीजन पुअर, जहां ऑक्सीजन की कमी है, ऐसे एटमॉस्फेयर में जब कोई ऑर्गेनिक मटेरियल डिकम्पोज होगा तो वहां पे मीथेन बहुत ज्यादा बनेगी, ठीक है। अब इफेक्ट देख लो इसके क्या क्या है। तो अगर हम बात करें इसके इफेक्ट की, तो ये देखो, air pollution affect the cognition skills of senior citizen. Cognition मतलब जो उनका कॉग्निट मतलब किसी चीज को सोच समझ के करने की क्षमता होती है, उनको सीनियर सिटीजन जो बूढ़े लोग होते हैं उनके ऊपर असर डालता है। Air pollution aggravates existing heart problem, heart problem को बढ़ा सकता है वो। Air pollution is directly related to heart, ये सीधा सीधा हार्ट से जुड़ा हुआ है, ठीक है, हार्ट डिजीज से, स्ट्रोक से, and may also lead to the furring of the arteries, ठीक है, आर्टरीज की फरिंग कर सकता है ये। Okay, also known as atherosclerosis, है ना, जो उसके अंदर जो गंदगी जमती है उसकी बात हो रही है। Ultra fine particle have been found in reproductive organ. जो इतने फाइन पार्टिकल होते हैं हमारे ब्लड से होते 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 कहां पहुंच गए हैं, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन में पहुंच गए हैं। अब समझो, air pollution में लीड टू स्ट्रोक्स, स्ट्रोक्स आ सकता है ब्रेन में, ठीक है। Among senior citizen the ultra fine air pollutant that cause strokes are found in the samples of brain and central nervous system tissue. जिन लोगों की स्ट्रोक से डेथ हुई है उनके ब्रेन सिस्टम में एयर पोल्यूटेंट पाए गए हैं।
ठीक है। Exposure to air pollution makes asthma worse, asthma बहुत ज्यादा बिगड़ सकता है, ठीक है। Exposure to air pollution increase the risk of getting lung cancer, lung cancer जहां air pollution ज्यादा होगा वहां लंग कैंसर होने की संभावना बढ़ जाएंगी। The ultrafine particle easily get into the blood and is passed into the other body organ. जो बहुत ही महीन पार्टिकल होते हैं वो ब्लड में घुल करके जा करके फिर बॉडी के किसी पार्ट में जा सकते हैं। अब यहां समझते हैं कौन कौन सी गैसेस रिस्पॉन्सिबल हैं किस किस चीजों के लिए। Headache and headache and anxiety sulphur dioxide, impact on central nervous system particulate matters जाकर के यहाँ पे सेट हो जाते हैं। Irritation, inflammation and infection, asthma and reduction, reduced lung function NO2, chronic obstructive pulmonary disease particulate matter, ठीक है, lung cancer particulate matter, then irritation of eye, nose and throat, breathing problem O2, particulate matter NO2, ठीक है ना। तो ये सब, ये सारी गैसेस ही क्रिएट करेंगी। Then cardiovascular disease SO2, ozone और particulate matter, impact on liver, spleen and blood NO2, impact on the reproductive system particulate matter. तो कौन कौन सी चीजें क्या क्या चीज अफेक्ट कर रही है यहाँ पर उसका भी दे दिया है। तो एयर के इफेक्ट हमको समझ में आए। अब प्रिवेंशन तो हमें देखना देखना है, वही अपना है ना, preventive health care है, तो प्रिवेंशन हमें समझना ही समझना है। यूज पब्लिक ट्रांसपोर्ट, भाई जहां तक हो, आजकल क्या आदमी शेखी में हम अकेले चलेंगे, एक गाड़ी थोड़ी दूर जाना है, चार लोग जा सकते थे, वो अपनी गाड़ी से जा रही है, अपनी गाड़ी से जा रही है, अपनी गाड़ी से जा रहा है, धुआं तो बढ़ेगा ही, अरे एक ही गाड़ी में बैठ के जाओ ना, मत जाओ, पब्लिक ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल करो, ठीक है। Turn off the light when not in use. Light, अब लाइट का air pollution से क्या लेना देना भैया, लाइट बचाओगे तो बिजली घर में कम बिजली पैदा करेंगे, कम बिजली पैदा करने मतलब कोयला कम जलेगा। रिसाइकल एंड रीयूज, चीजों को जितना कम आ, फेंकोगे, जितना ज्यादा रीयूज कर लोगे तो उनको नया उतना कम बनाना पड़ेगा, नया कम बनेगा तो ऑटोमेटिक फैक्ट्री में क्या आ जाएगा, फैक्ट्री के प्रोडक्शन में कमी आएगी, कमी आने से क्या होगा, कोयला वगैरह कम जलेगा, तेल वगैरह। No to plastic bag, plastic bags क्या होते हैं, गलते नहीं है, उसके पार्टिकल्स होते हैं, महीन हो जाते हैं, फिर वो एयर में आ जाते हैं। Reduction of forest fire and smoking, smoking को कम करें, फॉरेस्ट फायर को कम करें। Use of fan instead of air condition, air condition से गैस निकलती है उसको कम इस्तेमाल करें, फैन का ज्यादा इस्तेमाल करें। Use filters for chimney, chimney अगर घर में है या फैक्ट्रीज में है तो फिल्टर लगे हों जिससे कि जो उसके अंदर डस्ट पार्टिकल है वो बाहर ना जाए। अवॉइड यूजेस ऑफ क्रैकर, कोशिश करें कि जो क्रैकर्स हैं, बम पटाखे वगैरह हैं, है ना, अब तो हर समय कोई फंक्शन होता है, शादी ब्याह, नए न्यू ईयर, कुछ भी होता है तो पटाखे चलाए जा रहे हैं आजकल। Avoid using the product with chemical, जो केमिकल वाले प्रोडक्ट है उनसे बचें। इंप्लीमेंट अफॉरेस्टेशन, अफॉरेस्टेशन का मतलब होता है जंगल, पेड़ पौधे लगाएं, जंगल नहीं पेड़ पौधे लगाएं, ठीक है ना। तो ये तरीके हैं इसके प्रिवेंट करने के। बात समझ में आ गई? तो सिंपल है, ये तो हमें आता था, बस एक बार हमको क्या है लेक्चर को अच्छे ध्यान से समझ लेना है। इसी तरीके से हमारे पास क्या है, noise pollution है।
तो क्या होता है noise pollution? जब साउंड तादाद से ज्यादा होता है तो सर में दर्द करने लगता है ना, सबको पता है ये बात, तो बस पॉल्यूशन है वो। Not all sound is considered noise pollution, सारी की सारी साउंड noise pollution नहीं होती है, ठीक है। The World Health Organization defines noise above 65 decibel. 65 decibel, decibel sound की यूनिट होती है, ठीक है। 65 डेसिबल के ऊपर noise pollution कैटेगरी में आता है सब कुछ। To be precise, noise becomes harmful when it exceeds 75 decibel. 65 के ऊपर जा रहा है, जा रहा है, जब 75 के ऊपर गया और बहुत लंबे समय तक रहेगा तो वो क्या होता है, हार्मफुल हो जाता है। And is painful above 120 dB. 120 dB के ऊपर जाएगा तो दर्द भी करेगा फिर, ठीक है। एज ए कॉन्सिक्वेंस, इसके परिणाम स्वरूप, कॉन्सिक्वेंस मतलब परिणाम स्वरूप, it is recommended noise level be kept below 65 dB. इसीलिए इसको रिकमेंड किया जाता है कि नॉइज लेवल को 65 डेसिबल के नीचे रखा जाए during the day and indicates the rest, restful sleep is impossible with the night time ambient noise level is excess of 30 dB, ठीक है ना। तो नाइट में क्या है, अगर साउंड स्लीप चाहिए तो हमें 30 डीबी के भी साउंड नीचे होनी चाहिए, क्लियर है। अब वही चीजें, क्या क्या इसके कारण हैं, क्या इफेक्ट है, क्या सोल्यूशन, सोल्यूशन या प्रिवेंशन है, ठीक है ना। फटाफट रीड कर लेते हैं इसको हम लोग। तो कॉजेज क्या है इसके? अर्बन प्लानिंग। अर्बन प्लानिंग मतलब काट कूट के घर वगैरह बनाए जा रहे हैं तो वहाँ कंस्ट्रक्शन काम चल रहा है, शोर होता है। इंडस्ट्रियलाइजेशन, शोर हो रहा है। पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन, शोर है। Noise pollution from car, construction हो रहा है, शोर है। बच्चों का चीखना चिल्लाना भी शोर की कैटेगरी मतलब noise pollution में आता है। इवेंट्स हो रहे हैं, शादी ब्याह, ठीक है। डोमेस्टिक अप्लायंसेस जैसे कि मिक्सी वगैरह चल रही है, मशीन चल रही है, उसका आवाज। एग्रीकल्चर, ट्रैक्टर वगैरह। अलार्म सिस्टम है, बहुत तेज तेज अलार्म है। मिलिट्री में फायरिंग वगैरह चल रही है, आंधी में गड़गड़ाहट हो रही है, रेनफॉल हो रही है, थंडर हो रहा है, तो कुदरती तौर पे भी noise pollution होता है। इफेक्ट क्या है? साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर, दिमाग के ऊपर पड़ेगा, टिनिटस, स्ट्रेस हो जाएगा, लोगों को आजकल चिंता, बहुत ज्यादा चिंता होने लगी है, है ना। एनॉयंस, चिड़चिड़ापन होने लगेगा एक तरह से, है ना, स्ट्रेस हो जाएगा, एनॉयंस हो जाएगा, ब्रेन डैमेज हो सकता है, सुनने में दिक्कतें आने लगेंगी, कार्डियोवास्कुलर डिजीज हो जाती है, कम्युनिकेबल इश्यूज हो जाते हैं बात करने में, स्लीपिंग इशू हो जाएगा, सोने में दिक्कत होने लगती है। Effect on animals and plants, वो अलग से आते हैं। अब सोल्यूशन क्या क्या है? Reduce sound in your space, आसपास साउंड को रिड्यूस करें। टर्न ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स, जहां तक पॉसिबल है इलेक्ट्रॉनिक्स को टर्न, टर्न ऑफ कर दें। नॉइस को मास्क करें, विंडो बंद रखें जिससे बहुत ज़्यादा शोर अंदर ना आए। Move to another home with low level of noise pollution, कोशिश करें अगर कहीं शोर बहुत ज़्यादा होता है तो ऐसी जगह चले जाएं जहां शोर कम होता है। बिल्ड अ फेंस, एक बाउंड्री बना लें। प्लांट को, आ, plant, plant a tree, tree, tree मतलब लगाएं। Install quiet spaces, electric cars का इस्तेमाल करें जो शोर नहीं करेंगे ज़्यादा। ईयर प्लग का इस्तेमाल करें, हेडफोन का इस्तेमाल करें जिससे कि शोर डायरेक्ट कानों में ना जाए। गवर्नमेंट रेगुलेशन को पूरी तरीके से फॉलो करें। बी सोशल, सोशल रहें, ये नहीं कि अपना धूम धड़क्का कर रहे हो, पड़ोसी परेशान हो रहा है। एजुकेट करें और कन्विंस अदर, दूसरों को भी कन्विंस करें भाई शोर शोर शराबे से दिक्कत होती है। तो यही सब अपने नेचुरल चीजें हैं, कुदरती, मतलब सबको पता है हम लोगों को ये सारी बातें क्या होती हैं, ठीक है। तो ये था हमारे पास air pollution और noise pollution. बहुत ज्यादा नहीं है इसके अंदर, थोड़ा एक बार पढ़ लेना है, उसके बाद बेसिक चीजें एक बार दिमाग में सेट कर लेना, फिर खुद से लिख के चले आओगे। क्लियर है ना? टफ तो नहीं था ज़्यादा लेक्चर, मजा आया, गुड। अब हम लोग देखते हैं अपना Mind Nurture ऐप के बारे में कि उससे आपको कैसे मजा आने वाला है।
तो आओ जानते हैं अपने Mind Nurture ऐप के बारे में। तो यस, हमारे चैनल का जो नाम है Mind Nurture, उसी के नाम से अब ऐप आ चुका है जो कि गूगल के प्ले स्टोर पे मौजूद है, ठीक है। लेक्चर के लिंक में भी उसका डिस्क्रिप्शन दे रखा है, और चाहो तो डायरेक्ट कहां प्ले स्टोर पे जाकर के उसको डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। अब देखो, यूट्यूब पर लेक्चर्स एंड नोट्स यूट्यूब पर भी अवेलेबल है, फ्री ऑफ कॉस्ट, है ना। जब मैं पहले से ही पढ़ा रहा था ये, तो मैंने बच्चों से प्रॉमिस किया था कि लेक्चर और नोट्स जैसे डाल रहा हूं मैं यूट्यूब पर, ठीक वैसे डालता रहूंगा, कोई चेंज नहीं आएगा। जितने लेक्चर मेरे ऐप में होंगे, जितने नोट्स मेरे ऐप में होंगे, उतने लेक्चर और नोट्स आपको यूट्यूब पर भी मिलेगा। बट क्या चीज आपको यूट्यूब पर नहीं मिलेगी, वो चीज है वन मार्क्स क्वेश्चन की प्रैक्टिस, जो वन मार्क्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, ठीक है ना। वन मार्क्स क्वेश्चन में बेसिकली तुम्हारे पास क्या आते हैं, एमसीक्यू और फिल इन द ब्लैंक्स, ठीक है ना। ये तुम्हारे अब नए जो पैटर्न है उसमें नया एग्जाम पैटर्न है, ठीक है ना, उसमें एमसीक्यू और फिल इन द ब्लैंक्स आ रहे हैं, दोनों मिलाकर के दस नंबर के ये आते हैं, दस नंबर के ये आते हैं, ठीक है। प्लस टू मार्क्स क्वेश्चन, यानी कि आप इतना सारा पढ़ेंगे, यहां वो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दूंगा मैं, two marks, three marks, five marks की, अगर केवल आप उतना ही पढ़ लेंगे तो पास तो गारंटी हो जाएंगे, ठीक है। और हाँ, जब डिटेल नॉलेज चाहिए होगी, ठीक है, तो उसके लिए पूरा लेक्चर पढ़ेंगे भी और समझेंगे भी आप लोग, मैं तो पढ़ा ही रहा हूं, ठीक है। और जिस बच्चे को केवल पास होना है वो केवल मेरा क्या करेगा, इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेगा। लाइव क्लास होगी। अब मान लो मैं ये यूट्यूब पर लेक्चर को पढ़ा दिया है, अब वो कहीं कुछ तुम्हारा डाउट फंस गया है, ठीक है, तो वो कैसे कवर होगा वो, तो उसके लिए क्या होगा, लाइव क्लास होंगी। डाउट्स के लिए मैं आया करूंगा लाइव क्लास, जो कि अभी स्टार्ट ऑलरेडी हो चुकी है, बच्चे डाउट्स पूछ रहे हैं और क्लास चल रही है। सबसे बच्चा बच्चों बड़ी चीज जो होने वाली है एमसीक्यू टेस्ट की प्रैक्टिस। ये तो चलो एक बार को ठीक है, एमसीक्यू क्वेश्चंस, एमसीक्यू क्वेश्चंस की इतनी सारी प्रैक्टिस होने वाली है। हर लेक्चर से पंद्रह बीस क्वेश्चन, फिर पूरे चैप्टर से मिला करके सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन हो जाया करेंगे, जो कि तुम्हारे dpharm और सबसे इंपॉर्टेंट एग्जिट एग्जाम के ऊपर बेस्ड होने वाले हैं एमसीक्यू क्वेश्चन। अब देखो समस्या क्या है, ये एमसीक्यू क्वेश्चंस का टेस्ट हम लोग कहां नहीं ले सकते, यूट्यूब पर नहीं ले सकते। अब यूट्यूब पे क्या होगा मैं बताता हूं। ऐसे मैं चल रहा हूं, क्वेश्चन लिखा होगा, चार ऑप्शन लिखे होगा, मैं बोलूंगा बच्चों ये क्वेश्चन है, ये चार ऑप्शन है, इसका आंसर ये है। मजा नहीं आएगा ऐसे, ठीक है ना। मजा कैसे आएगा, क्वेश्चन सामने होगा, तुम पढ़ोगे और तुम आंसर क्लिक करोगे, पढ़ करके सोच करके, वो मजा आएगा, उससे प्रैक्टिस होती है असली, ठीक है ना। तो ये सबसे बड़ा पार्ट आपको मिलने वाला है।
फिल इन द ब्लैंक्स के बारे में बात कर ही चुका हूं। Routine test for D pharm and exit exam, only 40% marks चाहिए, सबको पता है, 100 में से सबको कितना चाहिए, 40 नंबर में पास हो जाओगे, ठीक है ना। तो रूटीन टेस्ट, रूटीन टेस्ट का क्या मतलब है, मान लो चैप्टर 1 किसी सब्जेक्ट का खत्म हुआ, उसका टेस्ट हो जाएगा, फिर चैप्टर 2 खत्म हुआ, उसका टेस्ट हो जाएगा, फिर कंबाइंड टेस्ट होगा एक, किसका, chapter number 1 plus chapter number 2 का, फिर चैप्टर 3 मान लो खत्म हो गया, फिर उसके बाद एक कंबाइंड टेस्ट होगा 1 प्लस 2 प्लस 3, इस तरह से चलता रहेगा चलता रहेगा। एक टाइम वो आएगा 1 प्लस 2 प्लस 3, मान लो 13 चैप्टर है तो कंबाइंड टेस्ट हो रहे हैं। ये जो टेस्ट अगर बच्चा कोई मन से देता है, बहुत अच्छे मन से, तो मोर देन 95% उसका कहीं नहीं गया। और अगर बेमन से भी दे रहा है 20-30% तैयारी करके भी, तो 40% यानी कि 40 नंबर लाना, फिर उसके लिए फाइनल एग्जाम में बहुत आसान हो जाएगा। और सबसे बड़ी बात बेटा, जो पढ़ाई होगी ना हमारा, इस एग्जाम को टारगेट करके होगी, ठीक है ना। जो सब्जेक्ट तुम्हारे एग्जिट एग्जाम में आएंगे उसको टारगेट करके पढ़ाई होगी, यानी कि जब थ्योरी पढ़ोगे या क्वेश्चन अच्छे से कर ले जाओगे तो एमसीक्यू तो बहुत आराम से कर ले जाओगे, और एमसीक्यू जब बहुत आराम से कर ले जाओगे तो एग्जिट एग्जाम बहुत आराम से क्लियर कर ले जाओगे। बात समझ में आ रही है? और फीस बिल्कुल मिनिमल है, ग्यारह सौ रुपए पूरे साल के लिए सभी सब्जेक्ट्स की। फर्स्ट ईयर पूरा साल सभी सब्जेक्ट ग्यारह सौ रुपए, सेकेंड ईयर पूरा साल सभी सब्जेक्ट फिर से ग्यारह सौ रुपए, यानी कि एक साल की फीस आपकी ग्यारह सौ रुपए पड़ रही है। इस फीस को अगर आप अपनी कॉलेज फीस से कंपेयर करोगे तो ना के बराबर है, महीने का तुम्हारा बानवे रुपए समथिंग पड़ता है जाकर के। इससे सस्ता, चीप और बेस्ट चीज आपको नहीं मिलने वाली है। उसके बाद भी अगर कोई क्वेरी है, कोई चीज समझ में नहीं आ रही है ऐप को लेकर के, ठीक है, या कुछ बच्चों को यह दिक्कत है, नोट्स का लिंक जो डिस्क्रिप्शन में दिया रहता है लेक्चर के, यूट्यूब के सभी लेक्चर, मेरा कोई लेक्चर ऐसा यूट्यूब पे नहीं है जिसमें मैंने नोट्स नहीं दिया है, ठीक है। जिन बच्चों को नहीं पता, डिस्क्रिप्शन से निकालना नहीं आता है, मुझे कॉल कर लें या किसी अपने दोस्तों से पूछ लें, ठीक है। उसके बाद भी कोई दिक्कत है तो बेझिझक बिना हिचकिचाए मुझे कॉल करें, डाउट क्लियर करें इस चीज को लेकर के, सर कैसे क्या है, ठीक है, मैं तुम लोगों को वो चीज बता दूंगा। क्लियर है, बात समझ में आ गई? और सबसे बड़ी चीज, ये सब करने के लिए क्या करना पड़ेगा? यस, रिवीजन। बिना रिवीजन के आप ये सारी चीजें नहीं कर पाओगे, यानी कि पढ़ना पड़ेगा, है ना। तो रिवीजन जरूर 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 करना। मैं हमेशा कहता हूं रिवीजन ही है सिलेक्शन। रिवीजन करोगे तो लाइफ में हर एक चीज में अचीव पा लोगे, हर एक चीज आपको अचीव हो जाएगी, ठीक है ना। तो क्या करते रहो, रिवाइज करते रहो और पढ़ते रहो। All the best.